ही लोला के एस मालब आज़िंग के सायग में खिया में है किन में घुर्ण समाज पार्ट शेंच के दूरा बहु dużo यहां तो है में है मेरे मेज्यन समाच पार्टे के दुवारा एक all प्र्शे अहToo और उसमें बोजन समाज पार्टी के सम्मानित परभारी जी जिला देख जी और हमारे जिला पंचाहत के निर्वरत्मान चैर्मेन सुबास वर्मा जी के दुआरा परदेश की भाजपा सरकार पर आरोप लगाए गए थे कि किस परकार से सत्ता का दुरूप करकर के बोजन पार्टी की सरकार में किया है मैं आप सब लोगों को ये कहना चाता हूं कि 3745 चुनाओ में बोजन समाज पार्टी बहुत मजबूती पर्दी के सांद चुनाओ लड़ने का काम कर रहे हैं जिससे कि भारते जंता पार्टी के सरकार बोफला गई है कि उनको पता है उनकेल मैं आप लोगों से कह देना चाहता हूं कि बोजन समाज पारटी का कोई भी कारे करता कोई भी पदादीकारी जुके का नहीं और पूरी मैंनत के साथ काम करता रहेगा तो इस भाजपा की सरकार को वोट के माध्यम से वोट की चोड़ देने का काम करेगा आप लोग देखेंग कि जब 28 तारीक को रिजल्ट आएगा तो भोजन समाज पार्टी के जदा से जदा से जीद करके आएंगे और भोजन समाज पार्टी का इबोर्ड बनने का काम होगा मैं आप सभी मीडिया के साथ यह कोई कह देना चाहता हूं कि मानने सुबास वर्मा जी का पर्चा जो निरस्त हुआ है आप लोग उसको ये ना समझे कि सुबास वर्मा जी चुनाव नहीं लड़ रहे हैं सुबास वर्मा जी के साथ साथ उनके सपूत्र स्री नमनीच चौहान जी का भी अब उन्होंने परचाद आखिल किया हुआ था सुबास वर्मा जी के एक्सपिरियंट के साथ साथ हमारे नमनीच भाई के जिवा जोस के साथ हम आज बहुजन समाज पार्टे के समर्थित प्रत्यासी के रूप में नमनीत चोहान जी को आज यहां पर बहुजन समाज पार्टे का प्रत्यासी घोसित करते हैं मैं आप सभी लोगों से कहना चाहता हूं अपने सभी कारे करताव से अपील करना चाहता हूं कि आप लोग इस भारती जनता पार्टी की ताना साही से ना जुकते हुए इसके सामने ना डरते हुए आप लोग बहुजन समाज पार्टी को और भी ज्यादा ताकत के साथ उभारने का काम करें और बहुजन समाज पार्टी भी आप लोगों के साथ तनमंदन के साथ खड़ी हुए है हमारा हर एक कारेगरता इस भारते जंदा पार्टी को मूँ तोड जवाब देने के लिए सदक से ले करके संसोत तक लड़ाई लड़ने का काम करेगा और मैं भाई नमनीच चोहान जी के उजवल वहिशे की काम ना करता हूं और पुरा बोजन समाग इनको चुनाओ लड़ाने का काम करेगा और निश्ची तोर पर आप रिजल्ट में भी देखेंगे बही नमनीच चोहान चुनाओ जीतने का काम करेंगे